तो अब तो मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ, ये 2014 में बोर्ड Exam में क्वेश्चन आ चुका है। मैं लास्ट वीडियो में बोला था आपसे कि हल्के हल्के मैं Questions को टफ करता रहूँगा और उन Questions में मैं आ जाऊँगा जो बोर्ड में आ चुके हैं। तो आज मैं वो क्वेश्चन लेके आया हूँ आपके लिए। 2014 में क्वेश्चन आ चुका है। तो इसमें गिवन है three resistance are the three ohm each are connected to the battery of the three volt as a show. Calculate the current from the battery. तो मुझे क्या निकालना है, पूरे सर्किट का करंट निकालना है कितना होगा, और तीन यहाँ पर रेजिस्टेंस दे रखे हैं, सभी का तीन तीन यहाँ पे ओम जो रेजिस्टेंस भी है। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। मैंने बोला था आपसे सबसे पहले क्या करते हैं, क्लोज सर्किट लेते हैं, या तो एक ही सर्किट है तो इसको निकालेंगे। उससे पहले क्या करते हैं, सभी के नेम ड्रॉ कर लेते हैं। तो नेम डालते हैं, इसका आर वन नाम डाल दिया, इसका आर टू डाल दिया, इसका मैंने आर थ्री ले लिया। ठीक है, तो देखिए ये गिवन क्या है, ये पैरेलल है, ये तो कैसी रेजिस्टेंस है, पैरेलल पैरेलल है, लेकिन ये दो जो रेजिस्टेंसेज है आर वन आर टू, जो आर वन आर टू जो है ये सीरीज में है, क्योंकि अगर एक ब्रेक हो जाएगा आगे करंट नहीं जाएगा। तो और ये कैसी है आर थ्री, ये पैरेलल में, क्योंकि करंट ये सब ब्रेक कर देंगे सर्किट तो लेकिन ये यहाँ से करंट चला जाएगा, तो ये पैरेलल में है, ये सीरीज में। तो पहले निकालते हैं इन दोनों का रिजल्टेंट रेजिस्टेंस जो सीरीज में कनेक्टेड हो। तो लिखेंगे यहाँ पे कि R one and R two are connected in series. तो सीरीज में है तो इनका रिजल्टेंट रेजिस्टेंस कितना होगा, देन रिजल्टेंट रेजिस्टेंस। तो इसका मैं नाम दे दिया है आर वन टू। आपको याद हो लास्ट वीडियो में बोला था मैंने आर वन टू क्यों डालता हूँ, ताकि ये मैं कह सकूँ कि ये फर्स्ट और सेकंड के मिलने से बना है। तो अगर सीरीज में होते हैं तो इन दोनों का जो सम होता है उसके रिजल्टेंट रेजिस्टेंस के इक्वल होता है। तो यहाँ three plus three is six ohm आ गया इन दोनों का रेजिस्टेंस मिला के। अब ये वाला कैसा है, पैरेलल है, तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे आगे कि R one two and R three connected in parallel. और जब पैरेलल में होते हैं तो इनका रिजल्टेंट रेजिस्टेंस जो होता है वो वन अपॉन आर होता है। इस बार सिर्फ आर ले रहा हूँ क्योंकि आंसर ही आने वाला अब तो। तो हम लोग फॉलो जानते हैं क्या हो जाएगा, R one two plus one upon R three. ये जो लिया मैंने इन दोनों का कॉम्बिनेशन से रेजिस्टेंस बनेगा। आर थ्री मैंने इसका रेजिस्टेंस लिया है, पैरेलल है इसलिए मैंने फॉर्मूला पैरेलल का लगाया। ठीक है, जिन बच्चों लास्ट वीडियो नहीं देखा है वो देख लें, इसी मैंने चैनल पे अवेलेबल है, उसमें स्टार्टिंग से इजी क्वेश्चन से क्वेश्चन है। ये मैं थोड़ा आगे लेवल पे हूँ, हो सकता है किसी को प्रॉब्लम हो लेकिन समझ में आ जाएगा। अब वैल्यू डाल दूँ, इसकी वैल्यू कितनी है, वन ट्वेल्व मीन्स ट्वेल्व की वैल्यू है सिक्स और इसकी वैल्यू कितनी है थ्री। आगे ले लेता हूँ एलसीएम, तो एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्स, तो वन प्लस टू कितना आ गया थ्री अपॉन सिक्स, यानी कि वन अपॉन टू। तो ये वन अपॉन आ रहा है तो आर कितना आया, टू ओम आ गया। ये है क्या जी, ये पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस आ गया, होल सर्किट का। लेकिन मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है करंट निकाल। देखिए क्वेश्चन में क्या निकालना है, करंट द वो calculate the current from the battery. तो अब कैसे करंट निकालेंगे, उसके लिए लगाते हैं बाय ओम्स लॉ। तो Ohm's law is equal to होता है V is equal to R into I, then the I is equal to V upon R and the V is given, कितना दे रखा है, 3 वोल्ट बैटरी है, ठीक है। आर कितना निकाला, आर मैंने यहाँ पे निकाला था 2 निकाला था, तो ये 2 मैंने यहाँ पुट कर दिया, तो कितना है 1.5, यानी करंट जो होगा 1.5 एम्पियर का इस सर्किट में चलेगा। तो इस तरह से क्वेश्चन लगाएंगे, 2014 में आ चुका है, अभी आगे भी आ सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट।